माँ, मेरे सर में बहुत खुजली हो रही है और देखो तो मेरे सूट पे भी जू चल रही है माँ।
अरे तुझे कितना समझाया मैंने कि ट्रीटमेंट करवा ले, ट्रीटमेंट करवा ले, पर अपनी माँ की तो तुझे एक नहीं सुननी।
दिव्या के बालों में बचपन से ही बहुत जुएं थी। इसका कारण था दिव्या का अपने बालों को साफ न रखना। दिव्या कई कई दिनों तक अपने बालों को धोती नहीं थी। वो बहुत ही आलसी किस्म की लड़की थी। दिव्या की माँ अंजू इस हरकत से बहुत परेशान थी, लेकिन दिव्या अपनी माँ की एक भी बात नहीं सुनती थी और बड़े होते होते उसकी ये लापरवाही आदत बन जाती है। जब वो कॉलेज गई तो कोई भी उसका दोस्त बनने के लिए तैयार नहीं था। सब लड़कियाँ उसका मजाक बनाती थी। आंचल, तू मुझे मेरे घर ड्रॉप कर देगी क्या?
ना बाबा ना, तुझसे तो मैं दूर ही अच्छी हूँ। तेरे सर में कितनी जुएं हैं तुझे अंदाजा भी है, और मुझे हो गई तो? नहीं नहीं, तू अपने आप चली जा अपने घर। चल सुरभि, कॉलेज की छुट्टी भी हो गई है और रास्ते में मोमोज भी तो खाने हैं हमें।
दिव्या, अरे ओ दिव्या। हाँ माँ, कुछ काम था?
अरे सारे घर में जू जू कर रखी है तूने, अभी तेरे कमरे से देख कर आ रही हूँ, तेरे तकिए पर जू ही जू चल रही थी। बचपन में मेरी बात सुन ली होती तो अब तक तेरी ये सारी जू तेरा पीछा छोड़ चुकी होती। अभी भी कितनी बार कहती हूँ सर साफ कर लिया कर, लेकिन मेरी बात तो तुझे सुननी ही नहीं है। पता नहीं कौन तुझसे शादी करेगा।
अब दिव्या की शादी की उम्र हो गई थी, उसके लिए रिश्ते भी आ रहे थे, मगर दिव्या की सर की जू की वजह से भी उसे अपने घर की बहू बनाने को तैयार नहीं था।
कोई
और एक दिन, तेरी इन जुओं की वजह से कोई भी तुझसे शादी करने को तैयार नहीं है। भगवान क्या करूं मैं इस लड़की का। कान खोलकर सुन ले मेरी बात, कल तुझे लड़के वाले देखने के लिए आने वाले हैं, अपने सर को अच्छे से ढक कर आना। पर माँ, अगर उन्होंने मुझसे पूछा कि ये सर क्यों ढका हुआ है, फिर मैं उन्हें क्या जवाब दूंगी?
अरे वो सब तू मुझ पर छोड़ दे,
मैं संभाल लूंगी। अब मेरे सर में हो रहा है बहुत तेज दर्द, जाके जा अदरक वाली चाय बनाकर लेकर आ मेरे लिए। दिव्या की माँ हमेशा से यही चाहती थी कि वो अपने सर की सफाई पर ध्यान दे, पर दिव्या किसी की नहीं सुनती थी।
कि
एक कान से सुनना और दूसरे से निकाल देना, यही उसको आता था। अगले दिन दिव्या को लड़के वाले देखने आते हैं। दिव्या बेटा। <laughs> अरे बेटा, अभी से ये पल्ला क्यों कर लिया तूने? अरे बहन जी, मेरी बेटी बहुत शर्मीली है, इक्कीसवीं सदी की लड़की होकर भी अपने संस्कार नहीं भूली आज भी ये।
अरे ये तो बड़ी संस्कारी बच्ची है।
बेटा, शादी बाद पल्ला लेने की कोई जरूरत नहीं, हमारे यहाँ पल्ला नहीं लिया जाता। उसकी सास अर्चना को दिव्या पसंद आ जाती है और अपने बेटे हिमांशु से दिव्या की शादी करा देती है। अब दिव्या की शादी हो जाती है और वो अपने सर को हमेशा ढककर ही रखती थी।
अरे दिव्या बहू, तुम बहुत संस्कारी बेटी हो, पर हमारे यहाँ पर सर ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म, माँ जी, मुझे सर पर पल्ला रखना अच्छा लगता है। दिव्या जब रात में सोने के लिए जाती तो हिमांशु के सो जाने के बाद सर को बुरी तरह खुजाने लगती है, जिससे कि किसी को कुछ पता ना चले। कुछ दिन तो ऐसे ही बीत जाते हैं।
माँ, मेरे सर में बहुत खुजली हो रही है, लगता है जैसे कुछ चल रहा है बालों में।
क्या लगता है तेरे सर में जू हो गई है? पर हमारे परिवार में तो किसी के बालों में जू नहीं है, फिर तेरे सर में रातों रात जू कहाँ से आ गई?
माँ, मेरे तो ऑफिस में भी कोई नहीं है। माँ, आपके बालों में भी जू चल रही है।
क्या? हे भगवान, मेरे सर में जू कहाँ से आ गई? हिमांशु और उसकी माँ के सर में भी जुएं पड़ जाती हैं। उस दिन तो बात जैसे तैसे टल जाती है, मगर एक दिन दिव्या के ससुराल में पड़ोस से कुछ मेहमान आए होते हैं, तभी दिव्या का सर का पल्ला हट जाता है। हे राम, क्या बहू, तेरे सर में तो कितनी जू भरी है। छी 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 छी। अरे अर्चना, ये तो तू जू वाली बहू ले आई। राम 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 राम। अरे हमारे हिमांशु में क्या कमी थी जो तू इसे बहू बनाकर लेकर आई?
खबरदार जो मेरी बहू को किसी ने कुछ बोला तो। जू ही तो है, सबके बालों में हो जाती है। तुम्हारी बहू बेटी के सर में कभी जू नहीं पड़ी क्या जो तुम मेरी बहू पर सवाल उठा रही हो?
माँ, मैं नहीं रह सकता इस जू वाली के साथ, मेरे भी सर में जू कर दी इसने तो।
हिमांशु, ये क्या कह रहे हो? दिव्या अब हमारे परिवार का हिस्सा है, समझे? मेरी बहू इस घर से कहीं नहीं जाएगी, तुझे जाना है तो जा।
माँ जी कितनी अच्छी है जो मुझे सपोर्ट कर रही हैं। मेरी गलती के कारण आज माँ जी को दूसरों की बातें सुनने पड़ रही हैं। मैंने अगर माँ की बात सुन ली होती तो आज मेरे सर में एक भी जू ना होती। मैं माँ जी को और अपमानित नहीं होते देख सकती। मैं आज से ही अपना इलाज शुरू कर दूंगी और अपने सर को भी साफ रखा करूंगी। माँ जी थैंक यू इतना सपोर्ट करने के लिए। अब से मैं अपनी जुओं का इलाज शुरू करवाऊंगी और आपको और अपमानित नहीं देख सकती मैं।
बहू, तुझे मैंने अपनी बेटी माना है, बेटी के साथ माँ खड़ी नहीं होगी तो कौन खड़ा होगा?
अगले दिन दिव्या एक अच्छे स्किन डॉक्टर के पास जाती है और कुछ खाने और लगाने की दवाइयाँ लेकर वो अपना ट्रीटमेंट शुरू कर देती है। रेगुलर इलाज करने से दिव्या की जुएं धीरे-धीरे खत्म होने लगती है और एक दिन ऐसा आया जब उसके सर में एक भी जू नहीं थी। अब दिव्या भी बहुत खुश थी। अब उसके सर की सारी जू चली जाती है। अब वो किसी के सामने जाने से घबराती नहीं और हिमांशु भी उससे बहुत खुश था। अब वो सब खुशी-खुशी रहने लगते हैं।